हेलो दोस्तों, मैं doctor Animesh M S general surgeon आपको अपने यूट्यूब चैनल surgeryonline पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे gall bladder stones यानी पित्त की थैली में पथरी के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि और भी हेल्थ इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, gall bladder में स्टोन यानी पित्त की थैली में अगर आपको पथरी हो जाती है, ज़्यादातर फीमेल्स में ये प्रॉब्लम देखी जाती है। अगर आपको ये प्रॉब्लम हो गई है तो इसका इलाज सिर्फ और सिर्फ Operation से होता है। मेडिकल साइंस में इसके लिए कोई दवा नहीं है। अगर वो दवा है भी तो वो ट्रीटमेंट पूरी तरह से नहीं कर पाती है, पूरी तरह से इलाज नहीं कर पाती है। अगर आपको जड़ से इस बीमारी का इलाज कराना है तो इसके लिए आपको Operation कराना होगा। और अगर आप Operation से बचते रहेंगे, पित्त की थैली में पथरी का इलाज आप नहीं करवाएंगे, दवा खाते रहेंगे, तो वो पथरी धीरे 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 पित्त की थैली को डैमेज करती रहेगी, उसमें सूजन करती रहेगी और एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस जैसी प्रॉब्लम आ जाएगी। एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस में पित्त की थैली में सूजन हो जाता है, पित्त की थैली इतनी ज़्यादा सूज जाती है कि उसमें इन्फेक्शन हो जाता है और वो उस कंडीशन में पेशेंट को हॉस्पिटलाइज होना पड़ता है। साथ में पित्त की थैली में पथरी, पैंक्रेटाइटिस जैसी बड़ी बीमारियां भी करा सकती हैं। तो ये उनका कॉम्प्लिकेशन होता है। इसी वजह से हमें पित्त की थैली का Operation करा लेना चाहिए। अगर आप सोच रहे हैं कि पित्त की थैली है, छोटी पथरी है पित्त की थैली में, तो उसका Operation नहीं कराएंगे, दवा से ठीक हो जाएगा, तो ये आप गलत सोच रहे हैं। पित्त की थैली में पथरी अगर छोटी हो या बड़ी हो, साइज से मैटर नहीं करता। इवन एक एम एम, दो एम एम, तीन एम एम, पाँच एम एम, एक सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर की भी पथरी, कोई भी साइज़ की पथरी हो, उसका Operation ही कराना पड़ता है। ये किडनी स्टोन्स की तरह पथरी नहीं होती है। किडनी स्टोन में अगर छोटा होता है तो वो पेशाब के रास्ते में निकल जाता है, लेकिन gall bladder में, पित्त की थैली में अगर पथरी होती है, छोटी हो या बड़ी, वो निकल नहीं सकती, वो उसी में पड़ी रहती है और वो इन्फेक्शन करा सकती है। आगे के टाइम में कभी भी वो इन्फेक्शन कराएगी तो उस कंडीशन में आपको हॉस्पिटल में जाना पड़ेगा, हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ेगा, क्योंकि वो एक्यूट कोलिसिस्टाइटिस, एक्यूट पैंक्रेटाइटिस जैसी कंडीशन गंभीर बीमारियों में आती है और उसके लिए हॉस्पिटल एडमिशन की ज़रूरत पड़ जाती है। तो दोस्तों, पित्त की थैली में पथरी जब तक आपको प्रॉब्लम नहीं कर रही है तब तक तो ठीक है, लेकिन जिस दिन प्रॉब्लम करेगी उसी दिन आपको इमरजेंसी में जाके Operation कराना पड़ सकता है। इसीलिए जब आपको पित्त की थैली में पथरी है शुरू में ही और आपको दर्द नहीं हो रहा है तभी आप Operation करा लीजिए। अगर आप मान लीजिए रूटीन में अल्ट्रासाउंड कराने गए ऐसे ही पेट का चेकअप कराने के लिए और उसमें पित्त की थैली में पथरी आ गई, तो आप अपने सर्जन से कंसल्ट करके पित्त के थैली का Operation करा लीजिए। Operation कैसे किए जाते हैं, किन तरह के होते हैं, ये सब मैं आने वाले वीडियोस में बताऊंगा। आप मुझसे इसी तरह जुड़े रहें। वीडियो में दी गई जानकारी अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। आपका कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए, मैं कोशिश करूंगा आपका रिप्लाई करने का। और अगर आपको पर्सनल कंसल्टेशन चाहिए तो surgery online app download कर दीजिए, वहाँ पे आप हमारा हेल्पलाइन नंबर है, वहाँ से हमसे आप डायरेक्ट कंसल्ट कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।